Vrindavan, जहाँ पर बसते हैं जगत के पालनहार श्री विष्णु भगवान के अवतार श्री कृष्ण, जिनकी एक झलक पाकर ही सभी भक्तों के दुख दूर हो जाते हैं। और आज की इस बेहद महत्वपूर्ण वीडियो में मैं आपको बताऊंगी वृन्दावन के ऐसे 10 प्रमुख मंदिर जहां पर आपको दर्शन करने के लिए जरूर जाना चाहिए और यहां पर हर भक्त और हर यात्री दर्शन करने के लिए जरूर जाते हैं। तो ऐसे ही कुछ खास मंदिरों की लिस्ट हमने बनाई है कि जब आप वृन्दावन की यात्रा पर आएँ तो इन मंदिरों के दर्शन जरूर से करें। और हाँ दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक जरूर से कर दें ताकि आपको इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और कमेंट में जय श्री राधे और जय श्री कृष्ण जरूर से लिखें। तो चलिए शुरू करते हैं। राधे राधे। दोस्तों, वृन्दावन श्री कृष्ण की बाल लीलाओं से जुड़ा धार्मिक एवं ऐतिहासिक शहर है, जहां पर श्री कृष्ण बंसी बजाते थे और गायों को चराते थे। यह मथुरा से 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तो जानते हैं सबसे प्रमुख मंदिरों के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले आता है श्री बांके बिहारी जी का मंदिर, जो वृन्दावन का सबसे प्रमुख मंदिर है और ऐसा बताया जाता है कि साक्षात भगवान श्री कृष्ण यहीं पर विराजते हैं। इस मंदिर का निर्माण 1860 में कराया गया था। इस मंदिर में स्थापित श्री बांके बिहारी जी की यह छवि स्वामी हरिदास जी ने निधि वन में खोजी थी। स्वामी हरिदास जी भगवान श्री कृष्ण के अनन्य भक्त थे और उनका संबंध निम्बार्क पंथ से बताया जाता है। बाद में स्वामी हरिदास जी के अनुयायियों ने 1921 में इस मंदिर का पुनर्निर्माण कराया था। यहाँ पर आप चाहें तो वीआईपी दर्शन भी ले सकते हैं, क्योंकि अत्यधिक भीड़ रहने के कारण यहाँ पे आपको अच्छे से यानी कि संतोषजनक दर्शन नहीं हो पाते और धक्का मुक्की बहुत ज़्यादा रहती है, इसलिए आप चाहे तो वीआईपी दर्शन ले सकते हैं। नंबर दो पर है दोस्तों प्रेम मंदिर। यह विश्व विख्यात प्रेम मंदिर विश्व के सबसे खूबसूरत मंदिरों में से एक है। इस मंदिर का निर्माण जगत गुरु कृपालु जी महाराज द्वारा कराया गया था। इस मंदिर में आपको भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी के दर्शन होंगे। और दोस्तों, इस मंदिर को बनने में लगभग 11 वर्ष का समय लगा और इसको बनने में 100 करोड़ से ज़्यादा की धनराशि का खर्च हुआ था। यह मंदिर अपने आप में इतना मनमोहक और सुंदर है कि इसे देखकर आप मंत्रमुग्ध हो जाओगे और आप इस मंदिर की खूबसूरती के दीवाने हो जाओगे। नंबर तीन पर आता है दोस्तों वैष्णो देवी टेम्पल। वृन्दावन में वैष्णो देवी का बहुत ही भव्य और दिव्य मंदिर बनाया गया है। इस मंदिर में माँ वैष्णो देवी की 141 फीट ऊंची प्रतिमा बनाई गई है और साथ में ही श्री हनुमान जी की मूर्ति भी स्थापित की गई है। यह मंदिर बहुत ही विशालकाय और अलौकिक माँ का दरबार बनाया गया है। इस मंदिर के अंदर गुफाओं का बड़ा ही अलौकिक स्वरूप भी दिया गया है और गुफाओं के अंदर एक हॉल बनाया गया है जो कि काफ़ी बड़ा और प्यारा है। इसमें माता रानी की एक बहुत ही भव्य प्रतिमा रखी गई है। दोस्तों, यह मंदिर इतनी बखूबी से बनाया गया है कि यहाँ के दर्शन करने से और इस मंदिर को घूमने के बाद आप बेहद ही प्रसन्न हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको जो नज़ारे देखने के लिए मिलेंगे उससे आप खुश हो उठेंगे।
इसलिए आप इस मंदिर के दर्शन जरूर से करें। तो अब बात करते हैं अपने चौथे नंबर के मंदिर की, जो कि है इस्कॉन टेम्पल। इस मंदिर में आपको श्री कृष्ण और बलराम जी के दर्शन होंगे। इसी को इस्कॉन टेम्पल के नाम से भी जानते हैं। यह मंदिर वृन्दावन के खूबसूरत मंदिरों में शामिल है। इस मंदिर को इस्कॉन सोसाइटी के द्वारा बनाया गया है और श्री प्रभुपाद जी द्वारा इस्कॉन सोसाइटी की स्थापना की गई थी, जो पूरे संसार को श्री कृष्ण की भक्ति और भगवत गीता से जोड़ रही है। दोस्तों, यह मंदिर बहुत ही खूबसूरत शैली में बना हुआ है। यहाँ पर आपको बहुत से विदेशी भक्त भी देखने को मिलेंगे, जो हरे रामा और हरे कृष्णा की धुन पर नाचते गाते हैं और गुनगुनाते हुए मिलेंगे। दोस्तों, यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण, राधा रानी और अनेक मूर्तियों को काफ़ी सुंदर तरीके से स्थापित किया गया है। भगवान श्री कृष्ण की मनमोहक मूर्ति को देखकर आपका दिल खुश हो उठेगा और यह पूरा मंदिर वाइट पत्थरों से बना हुआ है, जहां पर आपकी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ भी बहुत सुंदर आने वाली हैं, इसलिए आप इस मंदिर में भी जाना ना भूलें। तो अब आता है अपना पाँचवें नंबर पे, जो कि है निधिवन। दोस्तों, निधिवन के बारे में हम सभी जानते हैं और काफ़ी लोग जो भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं वो तो जानते ही होंगे निधिवन की रहस्यमयी लीलाओं के बारे में। दोस्तों, निधिवन वह एक टूरिस्ट प्लेस है जहां पर हर कोई श्रद्धालु भगवान श्री कृष्ण को पाने और उनको महसूस करने निधिवन जाता है, क्योंकि आज भी ऐसी कई कहानियां सुनने को मिलती हैं जिसमें बताया जाता है कि निधिवन में आज भी श्री कृष्ण गोपियों के संग रास रचाने आते हैं और उसके बाद निधिवन परिसर में स्थित रंग महल में विश्राम करते हैं। ऐसा बताया जाता है कि इसके अलावा जब आप यहाँ आएंगे तो आपको यहाँ पर सोलह हजार गुथे हुए पेड़ दिखेंगे। कहते हैं यही पेड़ रात में सोलह हजार गोपियां बनकर भगवान श्री कृष्ण के साथ रास रचाती हैं और इसीलिए रात में इस निधिवन में आना निषेध है। और निधिवन परिसर में काफ़ी सारे मंदिर बने हुए हैं जहां पर आप दर्शन कर अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति की कामना कर सकते हैं और राधा रानी आपकी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति अवश्य करेंगे। दोस्तों, अब आता है हमारा नंबर सिक्स पर प्रमुख मंदिर, जिसका नाम है राधा वल्लभ जी मंदिर। दोस्तों, यह वृन्दावन का एक लौता ऐसा मंदिर है जिसके बारे में कहा जाता है कि राधा वल्लभ दर्शन दुर्लभ, यानी कि जितने भी भक्त वृन्दावन आते हैं उन सभी के राधा वल्लभ जी को दर्शन बहुत ही दुर्लभ हो जाते हैं। इस मंदिर में जो राधा वल्लभ जी की विग्रह है वह मानव निर्मित नहीं है। इस विग्रह को भगवान शिव ने अपने हृदय से प्रकट करा था। राधा वल्लभ मंदिर श्री राधा और भगवान श्री कृष्ण का मिला जुला रूप है। इस विग्रह के पीछे का इतिहास यह है कि एक आत्मदेव नाम के ब्राह्मण भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त थे। उन्होंने कैलाश पर जाकर सालों तक भगवान शिव की तपस्या की और उस तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने आत्मदेव से वर मांगने को कहा। तब आत्मदेव जी ने कहा, हे प्रभु, जो वस्तु आपको सबसे अत्यधिक प्रिय हो वो मुझे दे दीजिए। इसके बाद शिव जी ने अपने हृदय से राधा वल्लभ जी की मूर्ति प्रकट की और उनको वर के रूप में प्रदान की और तभी से राधा वल्लभ जी का यह मंदिर स्थापित है। नंबर सात, दोस्तों नंबर सात पर है गोपेश्वर मंदिर। यह मंदिर भगवान भोलेनाथ और श्री कृष्ण की लीलाओं से जुड़ा अद्भुत स्थान है। श्री कृष्ण जी की रासलीला को देखने की इच्छा देवताओं को भी होती थी। एक बार भोलेनाथ जी श्री कृष्ण जी की रासलीला को देखने आए थे, लेकिन रासलीला में केवल गोपियों को ही प्रवेश करने की अनुमति थी। तब भोलेनाथ को बड़ी इच्छा हुई कि वो भी श्री कृष्ण जी की रासलीला देखें और तब वह माँ यमुना मैया के पास गए और तब माँ यमुना ने गोपी घाट पर भगवान भोलेनाथ को गोपी रूप धारण कराया। इस मंदिर में भोलेनाथ गोपी रूप में विराजमान है और इस मंदिर को गोपेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है और यह वृन्दावन के प्राचीन मंदिरों में से एक है। इस मंदिर में दर्शन करने के बाद हम लोग चलेंगे राधा दामोदर मंदिर, जो कि यह भी सिर्फ 100-200 मीटर की दूरी पर ही रहता है। यहाँ पर आप दर्शन करने के लिए चाहे तो ई रिक्शा का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप इन कुंज की गलियों में घूमने का आनंद जरूर से लें। इसलिए अगर आपको पैदल चलने में कोई दिक्कत या परेशानी नहीं है तो इन गलियों में घूमने का आनंद जरूर से लें। और इन मंदिरों की दूरी एक दूसरे से 100 या 200 मीटर की ही रहती है। तो इन कुंज की गलियों में होते हुए हम पहुंच जाते हैं श्री राधा दामोदर मंदिर के पास। यहाँ पर श्री राधा रानी और दामोदर जी के बड़े ही प्यारे से दर्शन आपको प्राप्त होंगे। यहाँ पर आप चल रहे भजनों पर भी झूम सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इस मंदिर के दर्शन करने के बाद हम चलेंगे अगले स्थान पर, जो है सेवा कुंज। इसको निकुंज वन भी कहा जाता है। निकुंज वन निधि वन का छोटा सा स्वरूप है। यहाँ पर राधा रानी का बहुत ही प्यारा सा मंदिर बना हुआ है। इसके बाद दोस्तों हम चलेंगे श्री गोपीनाथ मंदिर और राधा रमन मंदिर जी के दर्शन करने के लिए, जो यहाँ से मात्र 200 मीटर की दूरी पर ही स्थित है। दोस्तों यह मंदिर भी वृन्दावन के काफ़ी फेमस मंदिरों में से एक है। यहाँ पर आप काफ़ी अच्छे तरीके से दर्शन प्राप्त कर पाएंगे। यहाँ के दर्शन करने के बाद हम चलते हैं काली देह घाट, जो कि यहाँ से लगभग 100 मीटर की दूरी पर स्थित है। दोस्तों यह वही जगह है जहाँ पर श्री कृष्ण ने कालिया नाग का वध किया था।
और सामने ही माँ यमुना की पावन धारा है, जिसमें आप स्नान कर नौका विहार भी कर सकते हैं। माँ यमुना के किनारे थोड़ा सा समय व्यतीत करने के बाद आप जा सकते हैं।
तो दोस्तों यही था एक वृन्दावन का फुल इन्फॉर्मेशन वाला वीडियो। आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा और आपको पूरी जानकारी मिली होगी वृन्दावन कैसे घूम सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो ने हेल्प करा है अपना ट्रिप प्लान करने में तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दें। अभी के लिए जय श्री राधे।